हेलो एब्रीवन आज मैं आपको अपने गार्डन के सदा बहार जिनको विंका प्लांट भी बोलते हैं उसके बारे मैं बताऊंगी उनकी केर में किस तरीके से करती हूं और मेरे पास कितने कलर के हैं वो मैं सारा आपको दिखाती हूं मैंने इस प्लांट छत पे रखे हैं इसक और किस तरीके से अच्छे रह सकते हैं तो फिर मैंने वैसा किया जैसी मेरे प्लांट बहुत सुन्दर है कि सिंपल प्लांट तो हर जगह उग जाता है यह परपल और वाइट होता है पर जो हाइब्रेड है जो आपको यह दिख रहा है इसमें बीच में जो पिंक वाला लगे दिख जाते हैं दर्वाजों के बाहर भी उगे हुए दिख जाते हैं पर इनको गंबले में हम किस तरीके से लगाए कि वह बहुत सुन्दर ग्रोथ करें वह मैं आपके साथ सेयर करती हूं यह देखिए मेरा यह परपल कलर का जो प्लांट है यह बहुत सुन्दर जैती हूं जिससे इनका सेप प्रॉपर गोल आता है उपर से यह प्लांट मैंने थोड़े बड़े गंले में लगा रखे हैं जिसे उनकी रूट को फैलने में काफी स्पेस मिलता है इस प्लांट को कटिंग से भी उगाया सकता है और बीज से भी लगाया जा सकता है मेरे ध इसका कलर देख लूँगी उसके बाद इनको गमलों में लगा दूँगी यह आसानी से उग जाते हैं कुछ प्लांट मैंने मेरे गेट के बाहर लगा रखे हैं यह सालवार ऐसे फूल देते हैं मैं इनकी कटिंग करती रहती हूं सेप में थोड़ा यह प्लांट रोज फूल द अभी क्योंकि गर्मी है तो आप इसमें लिक्विट फर्टिलाइजर दें हर दो चार दिन में उसके गमले में थोड़ा गुडाई कर दें और इसको प्रॉपर से उसके कटिंग करते रहें उपर से अगर हम कटिंग नहीं करते हैं तो उसका सेप अच्छा नहीं रहता है तो बस आज इतना ही अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू थेंक यू फर वाचिंग